तो स्वागत, वंदन, अभिनंदन, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं कि बहुत अच्छे होंगे। आज की वीडियो में हम ना टैक्स को लेकर काफी बात इंपॉर्टेंट करने वाले हैं कि क्योंकि काफी लोग के मन में डाउट होता है। रिसेंटली कमेंट आया और कमेंट में मेंशन था कि साहब टैक्स की बात तो सबसे इंपॉर्टेंट रहेगी क्योंकि रिटर्न कितना भी कमाओ 12-13% तो सरकार ले जाएगी, तो हम लोग क्या करें, आम इंसान क्या करें, उसके बारे में बात करेंगे। और साथ ही साथ व्हाट्सएप ग्रुप के बारे में बात करूंगा और ऐसा व्हाट्सएप ग्रुप जहां पास आपको अच्छी खासी नॉलेज मिलेगी उसके बारे में भी चर्चा करने वाले हैं। सो इंपॉर्टेंट, काफी लोग के मन में क्वेश्चन आता है कि सर 12.5% रिसेंटली टैक्स को लेकर जो बात आई थी 12.5% तो सरकार ले जाने वाली, हमें कुछ नहीं बचने वाला, तो क्यों म्यूचुअल फंड SIP में इन्वेस्ट करें? इंपॉर्टेंट ये है। बहुत सारे लोगों के मन में भी होता है कि टैक्स को क्या काट कर अकाउंट में पैसा आएगा, है ना, ये भी लोगों के मन में होता है। क्या पूरा पैसा अकाउंट में आएगा, ये भी आपके मन में होता है। जब भी जब फाइनल अकाउंट में आएगा रिडीम करके तो क्या पूरा आएगा, टैक्स को काट के आएगा, उसके बारे में भी चर्चा हम करने वाले हैं। सो अगर टैक्स की बात करें तो रिसेंटली 2024 की अगर बात करें तो इक्विटी, जितने भी इक्विटी Mutual Funds, यहां हम डेट फंड्स की बात नहीं करेंगे, हाइब्रिड फंड की बात नहीं करेंगे, इक्विटी Mutual Funds में सिंपल सी बात है, आपका भी short term capital gain tax जो है वो है 20% हो गया है आपके गेन पर। मतलब अगर एक साल के अंदर आपको गेन होता है मोर देन 1,25,000, जो अभी रिसेंटली बढ़ा दिया गया है, तो सर उस गेन पर आपका जो प्रॉफिट होगा उस गेन पर सरकार आपसे 20% तो खींच लेगी और ये तो उनका डन है, उनको तो करना ही है और आपको देना ही देना पड़ेगा। अगर आप एक साल के अंदर आपके अगर पैसे म्यूचुअल फंड के माध्यम से बढ़ जाते हैं, वो एक तो वो लग जाता है। अगर एक साल के अंदर आप पैसे निकाल लेते हो, गलती से पैसे निकालते हो या मार्केट को डर के कारण पैसे निकालते हो, तो म्यूचुअल फंड में एग्जिट लोड भी लगता है। इन चीजों का ध्यान रखना 1%। और काफी लोग, क्योंकि ये दोनों चीजें तो ठीक है, अब काफी लोग होता है कि यार मुझे ना सर जब लॉन्ग टर्म में जब पैसे मैं निकालूंगा आफ्टर 20 इयर्स, आफ्टर 25 इयर्स, तो मैंने एग्जांपल देके आपको समझाया है, बड़ा मजा आने वाला है वो। और उसमें long term capital gain tax में 12.5% टैक्स आपको देना पड़ेगा आपके कैपिटल गेन पे। तो उसको बारे में बहुत अच्छे से समझेंगे क्योंकि लॉन्ग टर्म में सबसे ज्यादा लोगों को डाउट होता है। और एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और लोगों के मन में होता है कि सर जब फाइनल रिडीम करेंगे तो क्या पूरा पैसा अकाउंट में आता है? सर पूरा पैसा आता है अकाउंट में। एक बार आप क्लियर समझ लो, जब भी जो भी अमाउंट आपको दिख रहा है कि आपको म्यूचुअल फंड इतना परसेंट रिटर्न दे रहा है, लॉन्ग टर्म में उतना आपके डायरेक्ट अकाउंट में जी हां आता है। और साथ ही साथ आप जो भी प्लेटफॉर्म यूज कर रहे हो उस प्लेटफॉर्म पे क्लियर मेंशन होता है कि आपका long term capital gain tax कितना है। आफ्टर that financial year में आप सीए के साथ मिलके सीए के साथ कंसल्ट करके आप वो टैक्स जमा करके, आपको जमा करना पड़ेगा टैक्स, और वो टैक्स जमा करके बाकी आपके पैसे अकाउंट में तो वैसे भी रहते ही हैं। तो ये सारा चीज प्रोसेस है, लेकिन वो समझने के लिए सबसे पहले मैं आपको बात करूंगा, क्योंकि आज के मार्केट में ना देखो STOCK MARKET, mutual fund जो भी हो, समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, इंसाइट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। इसीलिए जो व्हाट्सएप ग्रुप के बारे में मैंने चर्चा की है, ये केवल केवल लर्निंग पर्पस के लिए है। I am not advising for any investment. Investment के लिए मैं कोई एडवाइस नहीं कर रहा हूं। किसी को कोई डाउट होगा, व्हाट्सएप नंबर मेरा पर्सनल है, आप जरूर संपर्क कर लेना। सो ये केवल सीखने के लिए है। मिस्टर प्रोफेसर रहस्य शर्मा जी हैं जो सीनियर प्रॉपर बीओबी सिक्योरिटीज के हैं। सो उनको बेसिकली जितने भी इन्वेस्टमेंट की स्ट्रेटेजी है, उन्होंने प्रॉपर एक अच्छ-, अच्छी शानदार टीम बनाई है। तो ऐसे लोग जिनको प्रॉपर तरीके से STOCK MARKET में प्रॉपर स्ट्रेटेजी सीखना है, इनसाइट सीखनी है कि मार्केट में कैसे आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, कैसे कंपनी का फंडामेंटल वगैरह सीखना हो, तो they have designed a WhatsApp group. मैंने डिस्क्रिप्शन पर लिंक कर दिया, आप ज्वाइन कर सकते हो, ओनली फॉर लर्निंग पर्पस। और उन्हें बेसिकली और भी किया, क्योंकि उनके बारे में कहा जा रहा है कि they have given more than 10% profitable every day for more than three पर थ्री मंथ्स इन ए रो। और अच्छी बात है कि STOCK MARKET का आपको डेली अपडेट्स मिलेगी और उनके पास एक एक्सपर्ट की टीम है जो लगातार आपके इन्वेस्टमेंट को लेके गाइडेंस देगी, लेकिन only for the education purpose, केवल आपको सीखना है। I am not advising anything for the investment, right? So start करते हैं, जो मैं लगातार आपको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। और सबसे पहले एग्जांपल देखो, क्योंकि एग्जांपल मेरे क्लियर है और अगर आपने ये स्लाइड पढ़ ली, समझ ली, तो मुझे नहीं लगता कि आपको कभी डाउट होगा। एग्जांपल 5000 के SIP एक बंदा करता है, मैंने ड्यूरेशन रखा है 25 इयर्स, 25 सालों तक इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, तो रिटर्न लगभग 15% मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि चलो इतना मिल जाना चाहिए। टोटल इन्वेस्टेड वैल्यू रहेगी लगभग 15 लाख रुपए। ध्यान रखना, जब 5000 के SIP आप करोगे 25 सालों के लिए, तो लगभग 15 लाख टोटल आप जमा करोगे, 25 सालों तक आपका जमा होगा और टोटल वैल्यू बन के आएगी आपके अकाउंट में एक करोड़ चौसठ लाख रुपए, अगर आपको 15% का आरओआई मिलता है लॉन्ग टर्म में। अब आप देखो कि इस कहानी में जो आपका गेन हुआ है, जो एक्चुअल आपको MUTUAL FUND से मिला है, वो दिख रहा है एक करोड़ उनचास लाख रुपए। कितना दिख रहा है? एक करोड़ उनचास लाख रुपए दिख रहा है आपका। ये आपका होता है गेन, मतलब MUTUAL FUND से आपको इतना मिला है। जैसे हमने बात किया long term capital gain tax पहले 10% हुआ करता था, लेकिन अभी इस बार के जो बजट प्रेजेंट हुआ उसमें 12.5% कर दिया गया है। बस एग्जम्पशन कर दिया है कि 1 लाख के बदले 1,25,000 हो जाएगा, that's it, बाकी कोई चेंजेस नहीं हुआ है। तो आपने देखो long term capital gain tax 12.5%, तो आपका जो मैंने क्या कहा, आपका जो गेन हुआ, जो आपका प्रॉफिट है, मैं इसकी बात नहीं कर रहा हूं, मैं इसकी बात कर रहा हूं जो आपका प्रॉफिट है। अब ये प्रॉफिट अगर आपका है तो ये आपका जो प्रॉफिट है माइनस हम क्या कर देंगे, एक लाख पच्चीस हजार। अब ये जो आपको छूट मिल रही है एक लाख पच्चीस हजार की, तो वो आपको एक लाख पच्चीस हजार माइनस करने के बाद कितना बन रहा है, एक करोड़ सैंतालीस लाख पचहत्तर हजार। ठीक है, एक करोड़ सैंतालीस लाख पचहत्तर हजार का 12.5% आप निकालोगे, that is coming around 18 lakh अठारह लाख छियालीस हजार वैल्यू आ रही है, 875 जो गवर्नमेंट के खाते में जाने वाली है। बहुत दुख की बात है, लेकिन हो रहा है ये। और कितने जगह पे क्या टैक्सेस हैं, इन चीजों की अगर आपको डिटेल समझना हो तो आप कमेंट सेक्शन में मेंशन करना, वीडियो जरूर बनाऊंगा। लेकिन फिलहाल म्यूचुअल फंड में इतना इतना आपको देना पड़ेगा। देखो ये टैक्स हटाया भी जा सकता है, वीडियो मैंने ऑलरेडी बनाया हूं, डिटेल में दोबारा चाहिए कमेंट सेक्शन में मेंशन करना, बनाऊंगा दोबारा कि टैक्स को कैसे हटाया जा सके। तो अठारह लाख छियालीस हजार सर आपको देना पड़ेगा गवर्नमेंट को। सो इतना देने के बाद आपका जो टोटल है एक करोड़ चौसठ लाख को अगर इसे माइनस करोगे टोटल में से, तो सर आपके अकाउंट में एक करोड़ पैंतालीस लाख तिरपन हजार एक सौ पच्चीस रुपए तो बनेगा। मतलब करोड़पति तो भी रहोगे, लेकिन यहां से जो बात आपने मैंने बताया 45 10 55 10 65, लगभग मान के चलो 18 से 20 लाख रुपए आपको यहां टैक्स सरकार को देना पड़ेगा अगर आपकी इतनी इतना रिटर्न आपको मिला है म्यूचुअल फंड से। अब बोलोगे सर क्या मतलब इन्वेस्टमेंट करने का जब 12% कट जा रहा है? भाई 12% कट रहा है आपके गेन पर, आपका जो कैपिटल गेन हुआ है। अब सोचो अगर आप एफडी में पैसा डालते, अगर एफडी में तो इकट्ठा तो इतना किसी के पास होता नहीं, बहुत कम लोग के पास होता है। तो अगर आप इकट्ठा एफडी में डालते, इकट्ठा मतलब 15 लाख रुपए, क्योंकि 5000 रुपए प्रति महीने के एसआईपी आपने 25 सालों तक दी, तो अगर सबको टोटल करोगे तो लगभग आ रहा है कितना, कितना 15 लाख। अगर 15 लाख आपने एफडी में डाला होता ना सर, केवल आपको 64 लाख ही बन पाता। तो, तो भी म्यूचुअल फंड में आपको अच्छा खासा रिटर्न बना है और लॉन्ग टर्म में अच्छा रिटर्न बनता ही बनता है। इसीलिए जब भी ऑप्शन रहे ना, mutual fund, FD, RD, NPS scheme बहुत सारी, और कोई भी स्कीम ले लो sir, mutual fund always wins the race. हमेशा रेस म्यूचुअल फंड ही जीतता है, ये मैंने क्लियर मेंशन कर दिया है, क्योंकि 6% एफडी आरडी। बाकी किसी को डाउट हो व्हाट्सअप नंबर मेरा मेंशन है, कोई प्रकार का कोई भी इंफॉर्मेशन प्लीज आप संपर्क मुझसे जरूर करना। रिस्पॉन्स थोड़ा लेट मिलेगा लेकिन मिलेगा जरूर, राइट। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, अपना ध्यान रखिएगा, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।